आज की कथा है चतुर पंडित और उड़द की दाल तथा भोला कोतवाल। आइए कथा श्रवण करें। बहुत पुरानी बात है, एक गांव में कोतवाल के रूप में तैनात एक अत्यंत सीधे साधे और बड़े भोले व्यक्ति लल्लन रहते थे। लल्लन का परिवार भी उन्हीं जैसा सीधा साधा था। परिवार में दो ही प्राणी लल्लन और उनकी पत्नी लाली थी। सरकार ने कोतवाल होने के नाते लल्लन को थोड़ी जमीन दे रखी थी, जिस पर वे खेती करते थे। उन्होंने अपने हाथों कभी खेती नहीं की थी। एक साझीदार को वह खेती करने को दे देते थे और खुद कोतवाल के रूप में ड्यूटी करके अपना पेट पालते थे। साल के साल चैत के महीने में खेत में से जो अनाज आ जाता वह अपने आड़े वक्त के लिए घर में रख लेते थे और घोर गर्मियों में भारी बरसात में जब कई कई दिन घर से नहीं निकलते थे तो ऐसे में जमीन की फसल का अनाज उनके घर में भोजन बनाने के काम आता था। एक बरस लल्लन ने खुद खेती करने का सोचा। किसी से बैल मांगे, अपने हाथों मेहनत से सारी खेती का काम किया। बड़ी मेहनत से उड़द बोया। उनको दी गई जमीन भाटा जमीन थी। ऐसे जमीन में उड़द की फसल खूब अच्छी होती है। लल्लन की भी फसल बहुत अच्छी हुई। काट कर खलिहान में लाए और बैल मांग कर ही लल्लन ने फसल को बैलों के पांव के खुर के नीचे से कुचलवा कर दाव किया। उड़द के पौधे बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में बट गए और उनकी कलियों से दाने निकलकर उसकी भूसी में मिल गए। उन्होंने दाने को अलग किया। दिन भर के मेहनत के बाद उड़द तैयार थी। राजरास के रूप में निकला हुआ उड़द बहुत चमक रहा था, जिसे देखकर लल्लन और लाली भाभी बहुत खुश थे। खलिहान में दान मांगने वाले बहुत आते थे। पड़ोस के गांव का एक पंडित जब उनके खेत में आया तो लाली भाभी ने अचानक कोहा भर के उन्हें दान देना चाहा तो पंडित ने पूछा, क्या फसल है माई?
लाली भाभी बोली, महाराज उड़द हुई थी। पंडित पीछे हट गया, ना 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 हम उड़द खाते ना उड़द दान में लेते। तुम लोगों को पता नहीं है क्या, उड़द ना कोई पंडित खाता ना दान में ही जाती है, और सामान्य दिनों में भी उड़द का उपयोग नहीं किया जाता। उड़द तो किसी की तेरहवीं में ही दी जाती है। अंधविश्वासी पंडित ने लल्लन और लाली को और ज्यादा अंधविश्वास में पटक दिया। लल्लन को लाली भाभी ने सलाह दी कि ना हो तो अपने पंडित नवीन राम से पूछ लो कि उड़द की फसल कोई नुकसान ना करे। क्या करें, इतनी मेहनत से इतनी फसल तैयार हुई। तो मजबूरी में लल्लन दौड़ते हुए पंडित नवीन राम के घर पहुंचे। बताया कि इस बार उसने साझेदार को हटाकर खुद फसल बोई थी और सबने कहा कि उड़द की फसल अच्छी होती है, सो उड़द बो दी। अब उड़द तो बहुत अच्छी हुई है, पर अभी अभी एक पंडित ने दान में नहीं ली। कहने लगा, उड़द तो शनि का दान होता है, तेरहवीं का दान होता है। भले लोग ना उड़द दान में लेते हैं ना देते हैं। आप बताओ महाराज, उड़द मेरे लिए कैसी रहेगी? पंडित जी की आंखों में लालच उतर आया। वे मीठी जुबान से बोल पड़े, लल्लन मैं मर थोड़ी गया था, पहले क्यों नहीं आया? पहले पूछता तो मैं कुछ बताता, अब तो सब सत्यानाश हो गया ना। लल्लन लल्लन बोल पड़े, महाराज अब गलती हो गई, अब रास्ता बताओ। पंडित जी ने गिनना शुरू किया, देख तेरा नाम लल्लन और राशि तेरी फला फला है। अपनी उंगली पर रखकर समझ में न आने वाली राशियों के नाम लेते रहे। फिर गिनकर बताया कि तेरी राशि पर शनि बैठा है, उड़द की फसल तेरे लिए तो दुश्मन है। अगर तूने एक दाना भी उड़द का खा लिया तो समझ ले कि भगवान ही मालिक है, उड़द खाते ही मर जाएगा। आगे तू जाने तेरा काम। लल्लन बोल पड़े, महाराज अब उस उड़द के क्या करें, कुछ तो बताओ। पंडित नवीन राम चिल्लाए, जो उसको खाएगा वह मर जाएगा, क्योंकि फला राशि में उड़द नुकसान करता है। ऐसा कर तो पूरे उड़द किसी को दान कर दे। हाँ देख, कोई दूसरे गांव का पंडित नहीं लेगा, क्योंकि शनि का दान होता है। लल्लन मजबूरी में बोला, महाराज कृपा करो, आप ही मेरे पुरोहित, आपके सिवाय किसको दूंगा।
अनमने भाव से पंडित ने कहा, वैसे तो मैं शनि का दान लेता नहीं हूं, तेरा संकट अपने माथे लेता हूं, नहीं मानता तो ले आ। लल्लन ने खेत में बैठी लाली को सारा किस्सा कह सुनाया। लाली को बड़ा दुख हुआ कि सारे काम छोड़कर निराई गुड़ाई करते रहे और खलिहान से फसल पंडित के घर जा रही है। इधर लल्लन किसी से बैलगाड़ी मांगकर उसमें उड़द भर रहे थे कि मन्ना माना तो लाली भाभी ने एक डलिया उड़द भरकर भूसे में छिपा दी। लल्लन जब उड़द पंडित के घर देने चले गए तो जल्दी जल्दी में लाली भाभी ने उड़द की डलिया भूसे से उठाई और अपने घर जाकर छुपा दी। बेचारे लल्लन के भाग्य में कोतवाली की नौकरी करना लिखा था, सो उसी पर आश्रित रहे। एक दिन की बात है, लल्लन की इच्छा हुई कि अपने ससुराल जाए। उनके ससुराल पास के गांव में थी। वे लाली से बोले, मैं तेरे मायके जा रहा हूं तो दो तीन दिन आराम से रहना, लेकिन डरना नहीं। लल्लन निकले तो लाली भाभी ने सोचा कि अब मौका है, अपने हाथ की उगाई गई उड़द की दाल का स्वाद तो लिया जाए। सुनते हैं उड़द की दाल बड़ी स्वादिष्ट होती है। सुबह से ही लाली भाभी ने उड़द की दाल उबालने के लिए रख दी। हंडिया में उड़द खदकती रही, खदकती रही। उड़द की दाल बहुत देर में पकती है। जब पता लगा ठीक से उबल गई है, उसने बढ़िया हींग डालकर छौंका लगाया। लल्लन अपने ससुराल पहुंचे तो पता चला ससुराल के सब लोग कोई दूसरे गांव चले गए हैं और वहां घर में ताला लगा था। मजबूरी में लल्लन अपने गांव उल्टे पांव लौट आए। लाली भाभी को उड़द की स्वादिष्ट मनपसंद दाल मिली तो सटासट भरपेट खाई और आलस में आकर पांव पसार के सो गई। लल्लन घर आए तो किवाड़ लगे थे। उन्होंने आके द्वार खटखटाया। आवाज लगाई तो लाली चौंकी। किवाड़ खोले तो लल्लन सामने थे। क्या हुआ? उन्होंने कहा, तेरे भैया भाभी सब कहीं मेहमानी में चले गए हैं तो मुझे लौटना पड़ा, रोटी तक नहीं मिली। बहुत भूख लग रही है, चल जल्दी से खाना दे। पति को भूखा देख बिना सोचे विचारे लाली भाभी ने जल्दी से आठ दस रोटी और थाली भर उड़द की दाल लल्लन के सामने रख दी। लल्लन भूखे थे, ना रंग देखा ना दाल की जाति, और सटासट भरपेट खाने लगे। डकार लेते हुए वह बार बार कहने लगे कि आज की दाल बहुत अच्छी है, कैसे बनाई होगी।
अब लाली भूल गई थी कि पंडित नवीन राम ने कहा था, यह दाल तुम बिल्कुल मत खाना, एक दाना भी खाओगे तो तुम्हारी मौत निश्चित है। उनसे रहा नहीं गया पति की खुशहाली के लिए वह उसने झपट कर थाली खींची। लल्लन देखता ही रह गए, फिर चिल्लाकर बोले, थाली क्यों खींच ली? बता कैसे बनाई थी, कौन सी दाल थी? लाली कहने लगी, मुझसे गलती हो गई, मैंने अपनी खेती की उड़द की फसल से कुछ दाल बचा ली थी, वही आज बनाई थी, वही आपको खिला दी। लल्लन के मस्तिष्क में बार बार नवीन राम की कही बात घूम रही थी, ऐ लल्लन, तू एक दाना भी खाया तो मर जाएगा। भोला लल्लन इसी विचार में बहुत परेशान हो गया। भोला लल्लन इसी विचार में बहुत परेशान हो गया। सच को तस्दीक करने के लिए वह वहीं लेट गया। सोच रहे थे, मेरे पेट में उड़द गई है, अब वह बम की तरह विस्फोट करेगी और धीरे धीरे मेरे पास मृत्यु का आना शुरू हो जाएगा। उन्होंने अपने पैर फैला लिए और लेट गए। फिर सांस रोकने की कोशिश करने लगे। लाली बोली, कैसे लेट गए? लल्लन ने कहा, देख मैं तड़प के मरूं, इससे अच्छा है मौत का स्वागत करता हूं। नवीन राम पंडित ने कहा है तो मौत तो आ ही जाएगी उड़द खाने से। अब मैं आराम से उसी का इंतजार करता हूं।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।